हेलो गाइस वेल्गम टू कंप्रेटर सास्त इस वीडियो में हम डैनामिक मेमोरी एलोकेशन के बाड़ें पढ़ेंगे क्या होता है मैं क्यू उसकी यूज परती है तो जब भी हमें मेमोरी का नीड परता है तो हम ऑपरेटिंग सिस्टम को आस करते हैं कि मुझे इतने मेमोरी की जवड़त है तो ऑपरेटिंग सिस्टम हमें प्रोवाइड करता है तो यह आस करने का कुछ प्रीडिफाइंट फंसन है मैलोक रिया लोक हम आगे पढ़ेंगे इसी वीडियो में पढ़ेंगे और भी फंसन्स होते हैं जब हमें मेमोरी के नीड परती है तो हम किसी फंसन स च्कुति को सच्टों से आस के चटेंग सिस्टम को और ऑपरेटिंग सिस्टम होडे है ये जब भी मेम्री की जवड़तु है तो हमारा जो का मैमध करता है वह लोग होता करता है मैमोरी आघ़िए चसब को तो हो मैम परेटिंगे replied होते हैं तो अगर आपको जल्दी मेमोरी को allocate करना है तो आप system function को direct use करके भी access कर सकते हैं memory को generally लेकिन हम use नहीं करते हैं system functions को क्योंकि हर एक platform का system functions अलग होता है हर एक operating system का अलग होता है तो हमारा program dynamic नहीं रहेगा करने का मतलब कि हर एक operating system पर रन करने का lack नहीं रहेगा इसलिए हम predefined function को use करते हैं तो चलिए देखते हैं यह जो dynamic memory allocation है वो कैसे होता है जब भी हम कोई program बनाते हैं तो program कुछ memory जो लेता है तो memory कैसे use करता है वो देखते हैं तो जो भी program का code है वो एक समझ लो यह stack जैसा है वो सबसे नीचे होता program code इसके ऊपर एक stack में आपका जितना भी global variable हो गया static variable हो गया array हो गया यह सभी store होते हैं मतलब इस memory इतनी memory में छोटा से memory size में जितने variables हैं आपके वो store होते हैं और बाकी के code जो है वो यहां पर store होते हैं यह जो भी code है वो भी लिखा हुए वह भी तो थुद्रा से space लेंगे तो यहां होते हैं भाकि बीच का जो memory होता है इसे हम heep memory काते हैं तो हीप memory का जो property होता है वो समय के साथ अपना साइज कम या ज्यादा कर सकता है तो यह कम या ज्यादा कैसे होता है कि ही memory को ऊपर कि स्टैक होता है जिसमें हमारे जो भी important functions होते हैं जैसे कि main function हुआ करें मैंने के बिच में और में थाई यह जितने ही ऑड़ने वाले बनते हैं वह सारे हैं जो कि समय के साथ अपना साइज बढ़ा या कम कर सकते हैं जिसकि जो भी स्टाटिक भरियावल है या एड है वो अपना साइज बढ़ा या कम नहीं कर सकते हैं तो वो सब यहां बनते हैं सबसे उपर अपना मेमोरी लेकर स्टैक बनाता है और बीच का जो भी स्पेस बचा उसे हम हीप करते हैं तो ही नंहीं होते हैं जितने बड़ा साइज बड़ाया चोटा कर सकते हैं तो तो यहा हमारी मैं अंतलब कि मेमोरी इस तरह से हमारे computer हमें provide करता है आपको यह समझ में आए होगा यह एक श्टैक है तो देखते हैं हमारे C program में कौन से function है जो कि हमें dynamic memory देते हैं जैसे हमें जब जब नीड पढ़ेगा जितना नीड पढ़ेगा उतना memory हम कैसे लेते हैं system को call करके है तो हमारे पास चार ऐसे function है m alloc, realloc, c alloc and free memory तो हम इन तीनों से लेते हैं free से हम इनका memory free करते हैं तो यह हमारे function से तो एक एक करके देखते हैं जनरल यह तीन जो function यह हमें memory allocate करके देते हैं जब हम first time हमें memory के जोद पड़ीगे तो हम m alloc का use करेंगे तीनों का argument के करण तीनों different है अगर हमें first time memory के जोद पड़ीगे तो हम m alloc को use करेंगे अगर फिर भी हमारे program में कोई ऐसा point आता है जब हम m alloc से memory लिए और कम पर रहा है तो हम realloc से दुबारा memory को allocate कर लेंगे कुछ और memory ले लेंगे तीन फंसन है तो देखते हैं तीनों का syntax देखते हैं तो पहले मैलोक का देखते हैं तीनों सभी जो है चारो है वोईड पोइंटर को रिटान करते हैं मैलोक और int को आरगरूमेंट लेता है m alloc जो हमारा realloc होता है वो भी वोईड रिटन करता है वोईड पोइंटर को रिटन करता है और एक पोइंटर आगोमेंट लेता है पादूसरा न्यू साइज लेता है यह कौन सा पॉइंटर मैंने पी पॉइंटर में में मेमोर्य ऑफज़ें को बढ़ाना है तो पि के यहां पर पी आजाएगा मितलब कि यहां तो क्या करता है की से मान लेते हैं यह 100 memory का 100 bytes का memory बना और मुझे इससे ज्यादा जोगत पड़ता है तो realloc क्या करेगा पूरे हीप में कहीं पर जाकर 200 का 100 पहले था तो 150 या 200 का new memory बनाएगा और यह सारे 100 bytes के memory को पहले इसमें copy कर देगा और बागी का SPS आपको देदेगा तो realloc का यह काम होता है कि M-alloc या C-alloc से जो भी आपने बनाया था memory उसे totally copy कर देता है और memory थोड़ा extend कर देता है तो realloc का यह काम हो गया उसी तरह आपका C-alloc भी होता है या Calloc भी बोलते हैं लोग इसे इसे मैं C-alloc, Realloc, M-alloc बोलता हूं कुछ लोग इसे M-alloc बोलते हैं, Calloc बोलते हैं, Realloc बोलते हैं C-alloc और M-alloc में difference यह है कि C-alloc में सिधे हम में size देते हैं और इसमें हम items और size देते हैं जिसे कि मुझे 10 items चाहिए आइटम्स के हिसाब से अगर मुझे allocate करना है तो हम C-alloc का यूज करते हैं, अगर मुझे size के हिसाब से allocate करना है तो हम M-alloc का यूज करते हैं C-alloc argument होता है N items, size अगर आपको 100 items का बनाना तो यहां पर 100 लिखना पड़ेगा और 100 items का size क्या होगा, 100 into int का size तो size of int दे दिजिए, ऐसे C-alloc का बनेगा, अगर आपको M-alloc का बनाना तो यहां पर सिधे आप size दे दिजिए 100 into size of int दोनों के बस declaration में difference है, जड़ा कुछ difference नहीं होता है और realloc क्या करता है कि M-alloc या C-alloc से जो भी आपको memory मिला हुआ है, उन सारे को copy करता है और फिर उसका थोड़ा सा memory extend कर देता है, जिसमें आप new elements को डालते जाओ अग एक ही बार में पूरा memory इसलिए नहीं करता है, कि हो सकता है पूरे memory को use ही न करे, हो सकता है कि हमका program पूरे memory को use in न करे बिन काम का आपका program वह भलक हो जाएगा, आप slow work करने लगेगा इसलिए जब भी आप call करते है, call करते है M-alloc को तो जितना आप memory उसे आस करने के लिए बोलते हैं operating system से वह उतना memory तो ask कर लेता है या उससे जदा ही memory ask कर लेता है लेकिन आपको byte में memory देता है छुटछटा तुकड़ा करके memory देता है जब आप एक part of memory को full कर लोगे तो वह second वो क्या करेगा फिर से एक memory बनाएगा और इसे one part को इसमें copy कर देगा और थ्वास और में उसमें extra space रहेगा जब आप इसे भी फूल कर दोगे तो वो फिर से एक नया memory बनाएगा हिप में और इस पूड़े को copy कर देगा और यहां पर कुछ खाली space रहेगा तो यहीं ml का work है तो यह तो आप देखें syntax में ml का return type void होता है बड़ जब हमें use करते हैं तो हमें टाइप करना पड़ता है ml को कोई भी एक जैसे की dynamic array बनाते हैं तो इंट type का अगर dynamic array बना रहे हैं तो जैसे कि आपको पता है pointer दो pointer same type होता है तभी हमें उसे assign करते हैं तो ml को एक pointer को as a return देगा तो इसे pointer के pointer किसी pointer इंटर variable में ही assign करना होगा तो जब हम P में assign करेंगे तो ml को type cast करना होगा जो भी इसका data type है उसमें तो यहां पर इंट में data type है तो int star करना होगा mlk जो भी size है into size of int यहीं हमारा declaration है mlk का क्या है कि जो भी type का हमारा pointer है वह ऐसे type cast करना होगा अंदर में मुझे size देना होगा यहां पर mlk लेना हो सब ज़्यादा use mlk का हम करेंगे और रियालोग का भी समझ में आया कि जैसे कि अगर हम मुझे रियालोग का यहां यूज करना है तो फिर से रियालोग के पी में करना है तो पी is equal to type cast करेंगे similarly रियालोग पी को इस्टेंड करना तो पी देंगे कितना size चाहिए फिर से हम size दे देंगे मान लगते है 1000 बाइट चाहिए तो 1000 दे देंगे और हमारा रियालोग हो जाएगा समझ में आया आपका में फंसन में सारा प्रोग्राम रं किया और रिटर्न कर गया तो अगर आपने फ्री का यूज नहीं किया फ्री का यूज नहीं किया अपने पॉइंटर को फ्री करने के डाइनमिक मेमरी का यूज करने तो जब भी आपका में फंसन रिटर्न करेगा तो system अपने आप free का यूज़ करके सारे memory को release कर देगा तो आप चाहो तो कहीं बीच में free कर सकते new element में sign कर सकते और free function का यूज़ करके नहीं तो आप चाहो तो नहीं भी कर सकते हो तो बस dynamic memory allocation यही सब छोटी छोटी बात थे तो फिर new video में मिलते हैं thank you for watching guys